Welcome to my amazing audience to our YouTube channel EnglishTalker by We Believe in Practicality. I'm Abhishek Mishra, trainer of soft skills. Guys, ये हमारा VocabularyBoosterSeries का पार्ट 9th है। इससे पहले भी हम 8 पार्ट्स अपलोड कर चुके हैं। आई होप आपने वीडियोस देखी और आपको कंटेंट अच्छा लगा हो। अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएंगे। लिंक पे क्लिक करके आप वीडियोस देखिए और अपने वोकैब को बूस्ट कीजिए। इस वीडियो के अंदर भी मैं आपको 10 डिफरेंट वर्ड्स देने वाला हूँ जो कि फ्रेजल वर्ब, इडियम फ्रेजेस और सिनोनिम एंटोनिम से रिलेटेड है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपके साथ प्रीवियस वीडियो में इस वीडियो 8 के कुछ वर्ड्स रिवाइज करना चाहता हूँ। मैं आपको एक इंग्लिश मीनिंग बोलूँगा और आपको उसका हिंदी मीनिंग प्लस एक एक सेंटेंस कमेंट बॉक्स में जाके मेंशन करना है। मैं सभी के सेंटेंसेस जाके चेक करूँगा। ये एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज है, so do it whenever you get time. तो हमारा पहला वर्ड है क्वेस्ट फॉर, नेक्स्ट वर्ड है headstrong, next go behind one words, next get over and last blow one's own trumpet. इन सभी के meaning along with one sentence आपको कमेंट बॉक्स में जाके मेंशन करने हैं। वीडियो 9th को करते हैं शुरू। इस वीडियो को ग्लिम्स देने के लिए मैं आपके सामने 3 सेंटेंसेस बोलूंगा ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि किस तरीके की वोकैब आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो हमारा पहला सेंटेंस है ये, Being an opportunist, he always cashes in on every opportunity which comes in his way. And because of his this attitude, he is doing an armchair job in a reputed company. हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है ये, He is not a dauntless person. Anybody can daunt him easily. हमारा लास्ट सेंटेंस है ये, I am up to my elbows nowadays while shooting different type of English video for all of you. I hope you will appreciate my efforts. तो कौन-कौन से वर्ड हमने इस वीडियो के अंदर देखे? पहला opportunist, cash in on, armchair job, daunt, dauntless and get over. इस तरह के वर्ड और इससे भी काफी अच्छे वर्ड्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं। तो without any delay we gonna start the same. Here we go. Guys, हमारा आज का पहला वर्ड है एट स्टेक। एट स्टेक का मीनिंग होता है दाव पर या खतरे में। Example 1, the soldiers of our country put their lives at stake to protect all of us. The soldiers of our country put their lives at stake to protect all of us. हमारे देश के सैनिक हम सभी की रक्षा के लिए अपना जीवन दाव पर लगाते हैं। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है the economy of many countries is at stake due to this pandemic. The economy of many countries is at stake due to this pandemic. इस महामारी के कारण कई देशों की अर्थव्यवस्था दांव पर है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है an armchair job. An armchair job, इसका मीनिंग होता है आसान और अच्छी आय वाली नौकरी। Means good income job with high comfort. Example 1, everyone wishes to get an armchair job in his life. Everyone wishes to get an armchair job in his life. हर कोई अपने जीवन में आसान और अच्छी आय वाली नौकरी करना चाहता है।
हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है government job is considered as an armchair job, that's why everybody prepares to get it. Government job is considered as an armchair job, that's why everybody prepares to get it. सरकारी नौकरी को आसान और अच्छी आय वाली नौकरी माना जाता है, इसलिए हर कोई इसे पाने के लिए तैयारी करता है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है डोंट। डोंट का मीनिंग होता है डराना या भयभीत करना। Example 1, no difficulty in the world can daunt us. No difficulty in the world can daunt us. दुनिया की कोई भी मुश्किल हमें डरा नहीं सकती। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है he daunted me by telling the ghost story. He daunted me by telling the ghost story. उसने मुझे भूत की कहानी सुनाकर डरा दिया। हमारा नेक्स्ट वर्ड है डोंटलेस, जो कि डोंट से रिलेटेड है। इसका मीनिंग होता है निडर, means brave. Example 1, you can't daunt him because he is a dauntless person. You can't daunt him because he is a dauntless person. आप उसे नहीं डरा सकते क्योंकि वह एक निडर व्यक्ति है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है she is a dauntless girl who fought against the criminals in a well way. She is a dauntless girl who fought against the criminals in a well way. वह एक निडर लड़की है जिसने अपराधियों के खिलाफ अच्छी तरह से लड़ाई लड़ी। हमारा नेक्स्ट वर्ड है up to one's elbows. Up to one's elbows, इसका मीनिंग होता है बहुत व्यस्त, means very busy. Example 1, she is up to her elbows preparing for the medical entrance test. She is up to her elbows preparing for the medical entrance test. वह मेडिकल प्रवेश परीक्षा की तैयारी करने में बहुत व्यस्त है। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है I am up to my elbows to shoot different videos of English. I am up to my elbows to shoot different videos of English. मैं अंग्रेजी के विभिन्न वीडियो शूट करने में बहुत व्यस्त हूँ। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कमेट। कमेट का मीनिंग होता है हमला करना, means attack. Example 1, the robbers came at him with daggers. The robbers came at him with daggers. लुटेरों ने उस पर खंजरों से हमला किया। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है the dog suddenly came at him. The dog suddenly came at him. कुत्ते ने अचानक उस पर हमला कर दिया। हमारा नेक्स्ट वर्ड है येल आउट। येल आउट का मीनिंग होता है तेज़ आवाज़ में अचानक चिल्लाना। Example, the child yelled out seeing the ghost. The child yelled out seeing the ghost. बच्चा भूत को देखकर अचानक तेज़ आवाज़ में चिल्लाया। हमारा नेक्स्ट वर्ड है हेल्यूसिनेशन। हेल्यूसिनेशन का मतलब होता है भ्रम। Example, he could not tell if what he was seeing was real or any hallucination. He could not tell if what he was seeing was real or any hallucination. वह यह नहीं बता सका कि वह जो देख रहा था वह वास्तविक था या कोई भ्रम। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अपॉर्चुनिस्ट। अपॉर्चुनिस्ट का मीनिंग होता है अवसरवादी या मौका परस्त। Example 1, an opportunist doesn't miss a single opportunity to grow himself in his career. An opportunist doesn't miss a single opportunity to grow himself in his career. एक अवसरवादी अपने करियर में खुद को आगे बढ़ाने का एक भी अवसर नहीं गंवाता है। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है you will have to be an opportunist for being a good English speaker. You will have to be an opportunist for being a good English speaker. एक अच्छा अंग्रेजी वक्ता बनने के लिए आपको अवसरवादी बनना पड़ेगा। हमारा नेक्स्ट वर्ड है cash in on. Cash in on का मीनिंग होता है लाभ उठाना, means take advantage of. Example 1, he always cashes in on good opportunities. He always cashes in on good opportunities. वह हमेशा अच्छे मौकों का फ़ायदा उठाता है। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है she is fool, she got a good opportunity but she didn't cash in on it. She is a fool, she got a good opportunity but she didn't cash in on it. वह मूर्ख है, उसे एक अच्छा अवसर मिला लेकिन उसने इसका लाभ नहीं उठाया। Guys, I hope you really like the word collection which you have recently received in this video. If yes, then don't hesitate to press the like button. Kindly share this video with your friends and family members that they can also be benefited with the same and be a fluent English speaker. And don't forget to subscribe our YouTube channel for getting such type of awesome videos of English in upcoming time. So thanks a lot for the same. Have a nice day to all of you.